नमस्कार, आप देख रहे हैं भारत एक्सप्रेस और मैं हूं आपके साथ आनंद विजय सिंह। राजस्थान में 25 नवंबर को चुनाव है और इस बीच हम आपको पूर्व मुख्यमंत्री Vasundhara Raje के बारे में कुछ ऐसा बताने जा रहे हैं जो शायद आपको न पता हो। धौलपुर राजघराना यूं तो राजस्थान चुनाव में कई बार या यूं कहें बार बार उतरता रहा है, लेकिन इस राजघराने का चुनावी इतिहास बहुत पुराना नहीं है। इस घराने की बहू Vasundhara Raje ही इस राजघराने से चुनाव लड़ने वाली पहली महिला रही हैं जो इस चुनाव में भी मैदान में हैं। उनके पुत्र और अगली पीढ़ी के सदस्य dushyant singh सांसद हैं। इस तरह यहां मां बेटे धौलपुर घराने का राजनीतिक प्रतिनिधित्व करते आ रहे हैं। Vasundhara Raje इस बार झालरापाटन विधानसभा सीट से चुनाव मैदान में हैं। वे केंद्र में मंत्री भी रह चुकी हैं, पांच बार सांसद रह चुकी हैं, साल 2003 से लगातार विधायक हैं, दो बार राजस्थान की सीएम रह चुकी हैं। उनके पुत्र dushyant singh भी लगातार सांसद चुने जाते रहे हैं। उनका संसदीय क्षेत्र झालावाड़ बारह है। धौलपुर घराना लगातार सुर्खियों में रहा है, कभी संपत्ति विवाद को लेकर तो कभी रिश्तों को लेकर। धौलपुर राजघराने ने साल उन्नीस सौ उनचास में ही भारत संघ में अपना विलय कर दिया था और इस घराने के अंतिम औपचारिक राजा उदयभान सिंह थे। उन्होंने 1911 से उन्नीस सौ उनचास तक धौलपुर पर राज किया। उसके बाद यह राजघराना भारतीय संघ में शामिल हो गया। हालांकि Vasundhara Raje के पति हेमंत सिंह के पास भी महाराजा का दर्जा रहा है। फिर इंदिरा गांधी के राज में जब रजवाड़ों से महाराजा की उपाधि वापस ली गई तो यह परिवार भी पूर्व हो गया। जिस झालरापाटन सीट से Vasundhara Raje चुनाव लड़ रही हैं, वहां से भारतीय जनता पार्टी बीते 33 साल से चुनाव जीतती आ रही है। केवल एक बार कांग्रेस के मोहन लाल ने बीजेपी उम्मीदवार अनंग कुमार को हराया था। साल 2003 से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार के रूप में Vasundhara Raje यहां से चुनाव लड़ती और जीतती आ रही हैं। इस सीट पर दूसरे दलों ने कई प्रयोग किए, लेकिन बात नहीं बन पाई। इस बार के परिणाम का खुलासा मतगणना के बाद ही होगा 3 दिसंबर को, लेकिन यह महज औपचारिकता हो सकती है। जीत के प्रति Vasundhara Raje भी आश्वस्त दिखती हैं, लेकिन इस परिवार का राजनीतिक संघर्ष जितना सपाट दिखता है, पारिवारिक मामला उतना ही उलझा हुआ है। महाराजा उदयभान सिंह तक तो शासन दुरुस्त चला, कहीं कोई विवाद सामने नहीं आया, लेकिन बाद के दिनों में इस राजघराने को लेकर हुए विवाद अक्सर उस पर लोग चटकारे ले लेते हैं और चटकारे लेकर सुनाते भी हैं। Vasundhara Raje ग्वालियर राजघराने की बेटी हैं। विजय राजे सिंधिया और जीवाजी राव सिंधिया की बेटी Vasundhara Raje का विवाह धौलपुर राजघराने के राजकुमार हेमंत सिंह के साथ 1972 में हुआ था। यह रिश्ता बहुत कम दिन चला। इस दंपति के पुत्र dushyant singh पैदा ही हुए थे कि रिश्तों में दरार आ गई। हालाँकि दुष्यंत अब बीजेपी से ही सांसद हैं। हेमंत सिंह से तलाक के बाद राजमाता विजयाराजे सिंधिया ने अपने नवासे की ओर से भरतपुर की एक अदालत में संपत्ति की मालिकाना हक को लेकर एक वाद दायर कर दिया, जो करीब तीन दशक बाद पिता पुत्र के समझौते के रूप में समाप्त हुआ। इसी समझौते का एक अंश यह भी है कि Vasundhara Raje Scindia धौलपुर राजघराने की पूर्व महारानी बनी रहेंगी। इस पर उनके पूर्व पति हेमंत सिंह को कोई आपत्ति नहीं है। संपत्ति का बंटवारा पिता पुत्र के बीच सुलह के आधार पर हुआ, जिसे अदालत ने मंजूरी भी दी। एक अलग तरह का विवाद धौलपुर पैलेस को लेकर खूब चर्चा में रहा है। इसे लेकर राजनीति में खूब चर्चा भी हुई और खूब राजनीति भी हुई। यह पैलेस अब हेरिटेज होटल के रूप में है और dushyant singh के पास इसका मालिकाना हक है। कांग्रेस ने कुछ साल पहले इसे लेकर विवाद खड़ा कर दिया। आरोप लगाया गया कि सीएम के रूप में Vasundhara Raje ने सरकारी भवन को निजी संपत्ति बना दिया है। कहा गया कि जब धौलपुर रियासत का भारतीय संघ में विलय हुआ तो उसी के कुछ साल बाद 1977 में इस पर सरकार का कब्जा हो गया था, जिसे कालांतर में निजी संपत्ति बना दिया गया। हालाँकि इसका कोई ठोस प्रमाण सामने नहीं आया। देश के हर युवा का सपना भी धौलपुर राजघराने की एक बिल्डिंग से जुड़ा हुआ है। नई दिल्ली में स्थित धौलपुर हाउस ही आज केंद्रीय लोक सेवा आयोग का दफ्तर है और वो भवन है जिसके सामने फोटो खिंचवाने का सपना देश के लाखों युवाओं का होता है और कुछ हजार इसमें कामयाब होते हैं। ये वो शानदार इमारत है जहाँ आईएएस, आईपीएस और आईएफएस चुने जाते हैं। तो एनडीए, सीडीएस जैसी परीक्षाओं के माध्यम से भारतीय सेनाओं के अफसर भी चुने जाते हैं। कुंडलाकार इस इमारत का निर्माण साल 1920 के आसपास धौलपुर राजघराने ने कराया था। उस समय धौलपुर के राज परिवार के लोगों का निवास स्थल हुआ करता था। इंडिया गेट के नजदीक ये भवन दिल्ली के दिल में है। पांच बार सांसद, कई बार विधायक, दो बार राजस्थान की सीएम, केंद्र सरकार में मंत्री रह चुकी Vasundhara Raje को चुनाव में हार का भी सामना करना पड़ा है। उनकी चुनावी यात्रा शुरू हुई उन्नीस सौ चौरासी में मध्य प्रदेश के भिंड से, जहां से पहली बार वो लोकसभा चुनाव में उतरी थीं, लेकिन इंदिरा गांधी की हत्या के कारण चली हवा में वह भी बिखर गईं। उन्हें हार का सामना करना पड़ा। हालाँकि वे धौलपुर से ही पहली बार राजस्थान विधानसभा में पहुंची थीं। वे इसी धौलपुर सीट से उन्नीस में हारी भी थी। उन्हें कांग्रेस के बनवारी लाल शर्मा ने शिकस्त दी थी। बाद में जब उनकी शुरुआत हुई तो पीछे मुड़कर उन्हें देखना नहीं पड़ा। वे नौवीं से लेकर तेरहवीं लोकसभा की लगातार सदस्य रहीं। उन्होंने कभी बीजेपी का साथ नहीं छोड़ा और संगठन से लेकर सरकार में विभिन्न पदों पर भी रहीं। इस बार भी वे सीएम की स्वाभाविक दावेदार हैं, लेकिन पार्टी ने किसी को सीएम फेस घोषित नहीं किया है। तो राजस्थान चुनाव से जुड़ी ऐसी तमाम रोचक जानकारियां हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप देखते रहिए Bharat Express. नमस्कार।